Hello friends, welcome to our channel multi Rose Life. दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और इस मौसम में अगर सबसे शानदार सुपर फूड की बात की जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा कि औषधीय गुणों से भरपूर आंवला सबसे फायदेमंद फल है। क्यों? क्योंकि सर्दी हो या गर्मी, हर एक मौसम में आंवले का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन सर्दियों में आंवले का सेवन सबसे ज्यादा किया जाता है। सर्दियों में आंवला खाने के फायदे भी कई होते हैं। सर्दियां शुरू होते ही कई तरह की परेशानियां होने लगती हैं, चाहे वे सर्दी खांसी हो, बालों की समस्या हो या स्किन प्रॉब्लम्स हो। हर समस्या का रामबाण इलाज है आंवला। आपको जानकर हैरानी होगी कि पाचन शक्ति के लिए आंवला किसी अचूक उपाय से कम नहीं है। डायबिटीज के लिए भी आंवला काफी लाभकारी माना जाता है। अगर किसी का शुगर लेवल बढ़ा हुआ है तो ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए भी आंवला कारगर माना जाता है। इनके अलावा हेयर फॉल, ड्राई स्किन और झुर्रियां, ये वो समस्याएं हैं जिनका हमें सर्दियों में खास तौर पर सामना करना पड़ता है। ऐसे में अगर आप हर रोज एक आंवले का सेवन करें तो आप इन सभी परेशानियों से बच सकते हैं। साथियों, आंवला एक ऐसा फल है जो खाने में तो खट्टा होता है, पर इसे आप सर्दियों में आराम से खा सकते हैं। आंवले का सेवन करने के कई तरीके होते हैं। कई लोग अपने जूस के गिलास में आंवले को मिलाते हैं तो कई लोग इसे कच्चा खाते हैं। आंवले का मुरब्बा भी काफी लोकप्रिय है। तो साथियों, चलिए आज हम आपको सर्दियों में आंवला खाने के फायदों के बारे में बताएंगे, जिससे खाने से आप कई गंभीर बीमारियों से बचे रह सकते हैं। पहला, पाचन संबंधित बीमारियां दूर करें आंवला। दोस्तों, कुछ लोगों को सर्दियों में पेट से जुड़ी कई समस्याएं होती हैं, इसलिए लोगों को ऐसे में आंवला खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि आंवला कई औषधीय गुणों से भरपूर होता है। फाइबर की अच्छी मात्रा के साथ आंवला पाचन संबंधित बीमारियों को दूर करने का शानदार नुस्खा होता है। आंवला पाचन के अलावा एसिडिटी, कब्ज में भी लाभकारी होता है, इसलिए आप आंवले को चूर्ण के रूप में ले सकते हैं। आंवले का मुरब्बा और अचार खा सकते हैं या आंवले का जूस भी पी सकते हैं। किसी भी तरह से आंवले का सेवन करने से आपको फायदा ही होगा। दूसरा, दिल के लिए फायदेमंद है आंवला। साथियों, अगर आपके परिवार में किसी को दिल से संबंधित समस्या है तो आंवला एक रामबाण नुस्खा है, क्योंकि आंवला हृदय की मांसपेशियों को मजबूत करने का काम करता है। इससे पूरे शरीर में रक्त का संचार अधिक प्रभावी तरीके से होता है। ये शरीर में अतिरिक्त कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने से रोकता है। इसका सेवन करने से स्ट्रोक और हार्ट अटैक की संभावना कम हो जाती है। तीसरा, skin problem को करे दूर। दोस्तों, आंवला आपकी त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि आंवला सबसे अच्छा एंटी एजिंग फल है। ये आपके चेहरे से दाग धब्बे हटाने में, झुर्रियां खत्म करने में आपकी बहुत मदद करता है।
इतना ही नहीं, बल्कि अगर आपकी त्वचा रूखी है तो आंवले के रस का इस्तेमाल फेस स्क्रब के रूप में करने से त्वचा का रूखापन दूर हो जाता है। आंवला में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी त्वचा को टोन करने और हेल्दी बनाने में मदद करते हैं। चौथा, डायबिटीज कंट्रोल करे आंवला। साथियों, सर्दियों में शारीरिक गतिविधियां बहुत कम हो जाती हैं, जिससे मधुमेह रोगियों के ब्लड में शुगर का स्तर बढ़ने लगता है। इसलिए ही आंवला डायबिटीज से परेशान लोगों के लिए किसी अमृत से कम नहीं है। दरअसल आंवले में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो इंसुलिन हार्मोन्स को मजबूत कर खून में शुगर लेवल को कंट्रोल करते हैं, जो कि डायबिटीज के रोगियों के इलाज में बहुत मददगार होता है। ऐसे में अगर आपको भी डायबिटीज है तो आप भी आंवले का सेवन जरूर करें। आप इसका सेवन juice के रूप में कर सकते हैं, kachcha bhi खा सकते हैं या फिर आंवले के रस में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। ऐसा करने पर आपको बहुत आराम मिलेगा। पांचवा, हेयर फॉल को कम करता है आंवला। साथियों, आंवला बालों के लिए किसी टॉनिक से कम नहीं है। अगर आपके बाल झड़ते हैं तो इस समस्याओं को रोकने में आंवला कारगर हो सकता है, क्योंकि आंवला बालों को कुदरती पोषण देता है, जिससे बालों के झड़ने और गंजापन की संभावना को कम करने में मदद मिलती है। आंवले का तेल भी बालों के लिए फायदेमंद है। ये बालों की जड़ों को मजबूत बनाने के साथ ही उन्हें घना और काला बनाता है। अगर आप भी बालों की समस्या से जूझ रहे हैं तो आप आंवले का नेचुरल ऑयल का इस्तेमाल जरूर करें, आपको फर्क नजर आने लगेगा, क्योंकि आंवला तेल एक बेहतरीन कंडीशनर है और बालों को प्राकृतिक चमक देता है। छठा, आंखों के लिए अमृत है आंवला। दोस्तों, आंखों के लिए आंवला अमृत समान है। ये आंखों की रोशनी को बढ़ाने में सहायक होता है। इसके लिए रोजाना एक चम्मच आंवला के पाउडर को शहद के साथ लेने से लाभ मिलता है। मोतियाबिंद और आंखों में जलन जैसी समस्या में रोगी यदि रोजाना आंवले का juice पीना शुरू कर दें तो उसकी परेशानी जल्द ही ठीक हो सकती है। तो साथियों, आज हमने आपको बताया सर्दियों में आंवला खाने के फायदों के बारे में। उम्मीद है कि ये जानकारियां आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। ऐसी और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल multi rose life को लाइक करें, SCRIBE करें, ज्यादा से ज्यादा video को शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।